नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से आज आपके लिए एक नायाब जानकारी लेकर आया हूं जो कि जुड़ी हुई है पेन से। अब पेन का उपयोग लाल किताब में बताया गया है। पेन के उपयोग के बारे में किस तरह की स्याही हमें यूज़ करनी है, किस तरह की कैप यूज़ करनी है, क्या इसके अंदर ये पूरी स्पेसिफिकेशन, इसके बारे में क्या खास बातें बताई गई हैं। हमें कलम की ताकत तो पता ही है, कलम की ताकत इतनी ताकत होती है जहाँ पर बड़े बड़े युद्ध काम ना आते हों वहाँ पर एक कलम की शक्ति काम आ जाती है, यानी कि कलम में वो शक्ति है। आप किसी भी तरह का काम करते हो, चाहे वो आपका आप स्टूडेंट हैं या फिर आप कहीं पर कोई ऐसा लिखा पढ़ी का काम करते हो, आप कोई हिसाब किताब मेंटेन करते हो, बहुत सारी चीज़ें जो कि आपके लिए फल हैं। जो आप पेन यूज़ कर रहे हो वो पेन आपका काम आए, आपके आगे उन्नति आपको दिलाए। इस तरह से पेन का उपयोग लाल किताब में बताया गया है। अगर हम पेन की बात करें और उससे लिखने वाली लिखावट की बात करें तो वो हमारे व्यक्तित्व को दर्शाती है। तो इसी तरीके से जब हम कोई भी कहीं पर भी साइन करते हैं या कुछ भी लिखते हैं, वो एक फ्लो और एक वो कॉन्फिडेंस हमारी लिखाई से जाहिर हो। जैसे कि हाँ, स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स जब वो लिखते हैं उनकी लिखाई अच्छी होती है तो कई लोग तारीफ़ें भी करते हैं और उनकी लिखाई से प्रभावित होकर एग्ज़ामिनर उसको एक अच्छे नंबर भी देता है। और अगर हम कहीं पर साइन कर रहे हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह साइन कर रहे हैं, तब हमारी जो सिग्नेचर है तब काम आते हैं। हम जब कहीं पर कोई ऐसी जगह पर हैं जहां पर हमारे साइन मैटर करते हैं या फिर हमारी लिखावट को लोग देखते हैं, या फिर आप कोई ऐसी अथॉरिटी के वाली पोस्ट पर हो जहां पर आपके साइन मैटर करते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जहां पर हम अपने साइन या अपनी लिखावट से जाने जाते हैं। अगर हम घर का हिसाब किताब मेंटेन करते हैं, अगर हम बिजनेस का कुछ हिसाब किताब मेंटेन करते हैं, कुछ भी हो, हमें एक स्पेसिफिक लकी पेन यूज़ करना है। अब वो लकी पेन क्या है, देखिए लाल किताब में कई तरह के पेन बताए गए हैं, पर एक निचोड़ के तौर पे आपको ऐसा पेन मैं बताने वाला हूँ जो आपके लिए हर तरह से लकी होगा। क्योंकि ये जो आप मेरे हाथ में पेन देख रहे हैं और ये दूसरा पेन देख रहे हैं, मैं आपको बताऊंगा इनको कैसे यूज़ करना है और किस तरीके से ये आपको मार्केट में मिल सकते हैं। कहाँ पर हम गलती करते हैं कि हमें पेन तो ले लेते हैं पर उसका इस्तेमाल नहीं जानते हैं, यानी कि उसको इस्तेमाल कैसे करना है, उसको एक्टिवेट कैसे रखना है कि वो आपके लिए एकदम लकी पेन बना रहे। देखिए लाल किताब में बताया गया है कि जो गोल्डन कैप है, गोल्डन कैप रेड बैरल, ये जो है बॉडी जो आपको दिखाई दे रही है रेड बॉडी है, और इसके अंदर जो इंक होगी वो होगी ब्लू। तो अब ये तीन चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं, मैंने ये जो आपको बताई इसके अंदर कि एक जो इंक होगी वो होगी ब्लू, और जो उसकी बॉडी होगी वो होगी रेड, और जो कैप होगी कैप गोल्डन होगी। अब यहाँ पर तीन ग्रहों का असर इस पेन के अंदर आ जाता है, यानी कि सूर्य, बुध और शनि। अब इन तीनों की ताकत आप समझ लीजिए। सूर्य आपका मान सम्मान, आपकी इज्जत मान प्रतिष्ठा सब पर ये असर करता है। बुध, बुध से बड़ी शक्ति कोई नहीं है, क्योंकि बुध ही आपकी बुद्धि है। बुद्धि का जो उपयोग है आप हर जगह करते हो। अगर बुद्धि नहीं सही होगी तो कुछ भी सही नहीं होगा, यानी कि सारी काबिलियत होते हुए भी आप धरे के धरे रह जाओगे। यानी कि आपके पास रेलगाड़ी तो है पर पटरी नहीं है। ये समझ लीजिए, बुद्धि का प्रखर, बुद्धि का शार्प होना बहुत ज़रूरी है। अब बुद्धि तो है आपके पास, यानी कि बुध भी आ गया, सूर्य बुध भी आ गया। अब बुध जो है सूर्य का भी मित्र है और यहाँ पर शनि की भी यहाँ पर मित्रता को वो बना के रखता है। अब सूर्य, बुध, शनि, यहाँ तीनों का रोल एक पेन में यहाँ पर समा जाता है। अब बुध को शनि की एक चुस्ती चालाकी मिलती है, यानी कि आपकी जो बुद्धि है उसकी चुस्ती चालाकी शनि से उसको मिल रही है। और सूर्य की मित्रता, क्योंकि सूर्य बुध के साथ ही चमकता है, दोनों आसपास ही ब्रह्मांड में घूमते हैं, जिस वजह से इन दोनों की स्थिति कुंडली में आपको आसपास ही दिखाई देगी। जब बुध सूर्य से दूर नहीं रह सकता है तो हम उसको सूर्य से दूर करेंगे भी नहीं, क्योंकि हमें सूर्य की मित्रता बुध को चाहिए। अब मार्केट में आपको मिल जाते हैं पेन, आप इस तरह से देख लीजिए। अगर मान लीजिए आपको बिल्कुल इस तरह का पेन नहीं मिल रहा है, जो कि गोल्डन ये कैप है और ये रेड बैरल है और ब्लू इंक है, वो नहीं मिल रही है, तब आप क्या करेंगे? मेरे हाथ में ये दूसरे तरह का भी पेन है, जो कि पार्कर का एक पेन है और इसका जो मॉडल है गैलेक्सी स्टैंडर्ड, और इसका प्राइस जो है 400 के आसपास आपको ये मिल जाएगा। और इसमें खासियत देखिए क्या है, इसमें आपको रिफ़िल भी साथ में मिल रहा है, जो कि ब्लू कलर का एक रिफ़िल है इंक का, और इसकी जो बॉडी है वो रेड है, कैप होती है उसमें आपको गोल्डन कलर मिलेगा। ये देखिए, ये गोल्डन कलर की इसकी जो क्लिप है वो गोल्डन कलर की मिलेगी। अब तीन शर्तें यहाँ पर पूरी हो गई कि रेड बॉडी होगी और गोल्डन कलर का जो कैप में ये कलर होना चाहिए और ब्लू कलर की इंक होनी चाहिए। अब ये तीनों चीज़ें यहाँ पर मिल गई। अगर आपको ये पेन बिल्कुल यही पेन नहीं मिलता है मार्केट में तो ज़रूरी नहीं है कि आप ये पेन भी छोड़ दें। ये पेन आप जाएंगे किसी शॉपकीपर, उनके पास जाकर आप बोलिए कि हमें पार्कर का गैलेक्सी स्टैंडर्ड पेन चाहिए, और ये इसकी मैं बता देता हूँ, ये रोलर पेन है विद गोल्ड प्लेटेड क्लिप, और ये यहाँ पर सब ये जो इसकी इंफॉर्मेशन है वो आप देख लीजिए और आपको ढूंढने में थोड़ी आसानी रहे। और अब इनको यूज़ कैसे करना है, सबसे बड़ी चीज़ वो आ जाती है कि आपके पास बंदूक तो आ गई, जब तक आप उसको चलाना ही नहीं जानते तो वो बंदूक आपके किसी काम की नहीं। यानी कि मार्केट में हज़ारों तरह की चीज़ें हैं, आपके लिए स्पेसिफिक वो चीज़ काम करे, यानी कि जो कमान से तीर निकला है वो निशाने पर ही लगे, इधर उधर ना जाए। उसके लिए आपको सबसे ज़रूरी बात ये जाननी है कि जो पेन है, पेन या फिर कोई भी वस्तु आप जो उपाय के तौर पे यूज़ कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, उसकी प्राण प्रतिष्ठा होनी ज़रूरी है। अगर आप एग्ज़ाम के लिए हैं या किसी भी इम्पोर्टेंट वर्क के लिए या फिर अपने डेली यूज़ के लिए भी अपनी पॉकेट में पेन रखते हैं, तो वो पेन को एनर्जाइज करना ज़रूरी होता है। एनर्जाइज्ड होगा तो वो बिल्कुल आपके लिए सटीक ढंग से काम करेगा और आपको सटीक रिजल्ट देगा। मार्केट से आपने पेन लिया, आपने वो पेन पॉकेट में रखा, चलते बने, वो पेन इस तरीके से काम नहीं करेगा, वो रोज़मर्रा या फिर एक नॉर्मल तरीके से ही आपके लिए उपयोग में आएगा। क्योंकि एक सिंपल सा लॉजिक समझिए, एक दुकानदार है, दुकानदार के पास तो हज़ारों तरह के पेन हैं, तो इसका मतलब उस पर सभी ग्रहों का इफेक्ट आ रहा है, सभी ग्रह उसके लिए काम कर रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं होता है। जब प्राण प्रतिष्ठा होती है किसी भी चीज़ की, चाहे वो मूर्ति हो, चाहे उपाय की कोई भी वस्तु हो, तो उसमें प्राण मंत्रों द्वारा फूके जाते हैं। अब ये प्राण प्रतिष्ठा आप कहाँ से करा सकते हैं ये भी समझिए। आपके आसपास कहीं पर भी कोई मंदिर होगा या फिर आप, आप पुरोहित वगैरह को जानते होंगे, उनको अपनी डिटेल दीजिए, अपना नाम, गोत्र, अपने पिता का नाम, एड्रेस और अपना स्थान वगैरह दीजिए। वो आपके नाम से प्राण प्रतिष्ठा करेंगे, मंत्रों द्वारा इस पेन को एनर्जाइज करेंगे ताकि ये आपके लिए एक Lucky Pen साबित हो। तो लोग गलती यही करते हैं, पेन तो ले लिया, सब कुछ ले लिया, उनको प्रॉपर तरीका नहीं पता होता किस तरीके से हमारे लिए वो वस्तु काम करेगी। वस्तु ना बन के वो हमारे लिए एक लकी, हमारे शरीर का ही एक अंग बन जाए कि हमारे हर जगह पर वो हमारे लिए एक अच्छा एक आउटपुट देने का काम करे। तो दोस्तों ये छोटी-छोटी जानकारियाँ हैं, इनको आप ज़रूर ध्यान में रखा करें उपाय करने से पहले, ताकि आपको उपाय करने पर पूरे उसके रिजल्ट मिल सके। तो दोस्तों नई वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।